दोस्तों नमस्कार, मैं Vinay Kumar, Study4Goals में आप सबका स्वागत है। आज हम बात करेंगे खोरठा भाषा से संबंधित चीज़ों को, जिसमें पद्य भाग को जानेंगे और जानेंगे आँखिक गीत पुस्तक के बारे में। तो आँखिक गीत पुस्तक में आया हुआ लेसन आइझ खोरठा प्राण-प्रतिष्ठा पर हम चर्चा करेंगे। आपको बताते चलें कि पद्य भाग में यानी झारखंड एसएससी की यानी सीजीएल की तैयारी करने वाले लोगों को दामोदर कोराएँ, आँखिक गीत, खोरठा काठे पैदे खंडी और एक मोहनी फूल को पढ़ना है। इनमें से इनके लेखक का नाम जान लेंगे आप, दामोदर कोराएँ शिवनाथ परमाणिक, जबकि आँखिक गीत श्रीनिवास पानुरी जी। खोरठा पैदे कायदे खंडी जो है इसको ए के झा के द्वारा और एक मोहनी फूल को संतोष कुमार महतो के द्वारा रचित किया गया है। Study4Goals ऐप पर आप विजिट करें और complete video lecture, complete PDF notes और topic wise sectional and previous year paper को आप देख सकते हैं। तो आप देर ना करते हुए यहाँ पर पहुँचें। और आपको बताते चलें कि आँखिक गीत जो खोरठा कविता संग्रह टाइप का पुस्तक है, इसके लेखक जो पानुरी जी हैं, इनका जन्म 25 दिसंबर 1920 को बरवा अड्डा धनबाद में हुआ। इनके माता जी का नाम दुखनी देवी, जबकि पिता शालिग्राम पानुरी थे। इनके द्वारा रचित कुछ रचना में बाल किरण, दिव्य ज्योति, तितकी, चाबी काठी, रामकथामृत और उद्भासल करण आता है। इनका मृत्यु का बात करें तो 7 अक्टूबर 1986 को हो गया था। इनको कुछ अलग नाम से भी पुकारा जाता था, जैसे भीष्म, खोरठा का भीष्म पितामह, खोरठा का वाल्मीकि और खोरठा का टैगोर। आज हम बात करेंगे आया हुआ इसमें लेसन आइझ खोरठा प्राण-प्रतिष्ठा। इस लेसन में जो लिखा गया है कि आज खोरठा का जो प्राण-प्रतिष्ठा हुआ, यानी रांची विश्वविद्यालय में जो है खोरठा का पढ़ाई शुरू हुआ था, उसी के बात को यहाँ पर लिखा गया है। और सबको क्या है, खुशी में आनंदित हैं और इसी में लिख दिए हैं कि आज खोरठा प्राण-प्रतिष्ठा। आपको बता दें कि रांची विश्वविद्यालय के कुलपति अनुज कुमार धान के द्वारा जो है रांची विश्वविद्यालय के एमए के पाठ्यक्रम में खोरठा भाषा साहित्य जो है उसको शामिल किया गया था। इसी के खुशी को दिखाने का कोशिश किया है और यही खुशी और आनंद में जो है इस कविता का रचना किया गया है। और आज खोरठा एक नए आयाम पर पहुंच गया है, आप देख पा रहे हैं इसके कितने महत्व को देखा जा रहा है। तो चलिए हम लोग देखते हैं इसके लाइन को। बोलता है, आज खोरठा प्राण-प्रतिष्ठा करल अनुज कुमार धान, रांची विश्वविद्यालय कुलपति महान। बोलता है आज खोरठा का प्राण-प्रतिष्ठा जो है यानी नया जीवनदान जो है करल अनुज कुमार धान। कौन किया? अनुज कुमार धान के द्वारा रांची विश्वविद्यालय कुलपति महान। कौन है अनुज कुमार धान जी? तो अनुज कुमार धान उस समय के तात्कालिक रांची विश्वविद्यालय के कुलपति थे। उनके द्वारा खोरठा विषय की एमए में जो है पढ़ाई शुरू करा गया था, उसी के बारे में चर्चा किया गया है। फिर बोलता है आज खोरठा का नाम है मधु, कंठे मधुर गान। बोलता है आज खोरठा का क्या है नाम सुंदर है, लोग लेने से हिचकता नहीं है और कंठ में मधुर गान है।
आँखी सज्जल आँखी सज्जल आँखी सल्लज बंधुक भाव, चाली माननिक मान, फूटल यते दीने मधुक सोत, श्रीनिवासे दान गान। बोलता है कि आँखी सज्जल बंधुक भाव, यानी आंखों में सजा हुआ क्या बंधुत्व का भाग, सम्मान का भाव, चली माननिक मान, और क्या मान सम्मान बढ़ गया है। फूटल अते दिनेक मधुक सोत, बोलता है आज शुरू हुआ, फूटा क्या मधु का सोत, यानी अच्छे चीज़ों का शुरुआत हो गया, वही बोलता है मधुक सोत। सोत बोलते हैं जो नदी पानी बहता है, उससे इसका क्या कह सकते हैं तुलना किया गया कि फूटल अते दिनेक मधुक सोत, फूटल अते दिनेक यानी फूटा यानी शुरू हुआ, इतने इतने दिनेक यानी इतने दिनों के बाद, यानी बहुत दिनों के बाद कुछ नया चीज़ शुरू हुआ, वही बोल रहा है। फूटल अते दिनेक मधुक सोत श्रीनिवास एक दान गान, श्रीनिवास पानूर जी के द्वारा जो लिखा गया था, रचना वचना था, उसका आज क्या महत्व बढ़ा है इस बारे में बताना चाह रहा है। खुशी मगन रसेक भूखा याखी नतुन चाव, बोलता है खुशी के मगन से जो है लोग पूरा झूम उठा है, आंखों में नया रोशनी दिख रहा है, यानी नया चाव दिख रहा है, नया चीज़ दिख रहा है। महासिंधु पारे जाए कठिन ही नाव, बोलता है महासागर और सिंधु नदी के, महानदी और सिंधु नदी के पार यानी दूर तक जा सकेगा ये नाव, कहने का मतलब इस खोरठा भाषा का संचार हो सकेगा दूर दूर तक। नील गगने मोदेक बदरी करे छहुर दान, बोलता है नील गगन में, आसमान में मोदेक बदरी यानी क्या आनंद रूपी बादल जो है, मोदेक खुशी को बारे में बात कर रहा है, बदरी यानी बादल है, वही बोल रहा है कि नील गगने मोदेक बदरी करे छहुरदान, यानी नील नील गगन में, आसमान में बादल क्या कर रहा है, छाया को परोस रहा है, छाया दे रहा है लोगों को। आज खोरठा प्राण प्रतिष्ठा करल अनुज कुमार धान, बोलता आज खोरठा का प्राण प्रतिष्ठा जो है यानी खोरठा का शुरुआत रांची विश्वविद्यालय में वहाँ के कुलपति अनुज कुमार धान के द्वारा कर दिया गया। चलिए हम इसको आप एक बार स्लेब में पढ़ देते हैं, आप समझने में आसानी होगी आपको। बोलता है आज खोरठा प्राण प्रतिष्ठा, आज खोरठा प्राण प्रतिष्ठा करलै अनुज कुमार धान, रांची विश्वविद्यालय एक कुलपति महान। आज खोरठा नामे मधु कंठे मधुर गान, आँखी सल्लज बंधुक भाव चली माननिक मान, फूटल यते दिने मधुक सोत श्रीनिवास एक दान गान। खुशी मगन रसेक भूखा आखी नतुन चाव, महासिंधु पारे जाए कठिन ये नाव। नील गगने मोदेक बदरी करे छहुर दान, आज खोरठा प्राण प्रतिष्ठा कर ले अनुज कुमार धान। तो दोस्तों अब हम इसके कुछ ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन को बताएंगे। देख लीजिए, इसमें बताया जा रहा है कि खोरठा पढ़ाई शुरू होल रहे से जनजातीय क्षेत्रीय भाषा विभाग रांची विश्वविद्यालय में ये काम जो है अनुज कुमार धान जी जो कुलपति थे तत्कालिक उनके द्वारा किया गया था, यही बताया गया है इस लेसन में। तो चलिए इसके ऑब्जेक्टिव टाइप के कुछ क्वेश्चन को हम देख लेते हैं। तो बात करेंगे खोरठा प्राण प्रतिष्ठा कौन बच्छर हुआ था, यानी किस साल जो है अनुज कुमार धान के द्वारा वहाँ पर खोरठा का प्राण प्रतिष्ठा कराया गया।
यानी आपको बताना है कि खोरठा का पढ़ाई जो है रांची विश्वविद्यालय में पीजी का कब से शुरू हुआ, उसी समय को प्राण प्रतिष्ठा के बारे में बताया गया है। तो 1984 का वो ईस्वी था जब ये काम हुआ है। अनुज कुमार धान ऊपर पहर, यानी बोलता है कि अनुज कुमार धान ऊ पहर रांची विश्वविद्यालय के की रहत, यानी अनुज कुमार धान जो थे 1984 के समय में रांची विश्वविद्यालय के क्या थे, कौन से पोस्ट पर थे? तो कुलपति के पोस्ट पर थे, वो कुलपति थे। फिर बोलता है खोरठा प्राण प्रतिष्ठा कौन करल हथ? तो खोरठा का प्राण प्रतिष्ठा अनुज कुमार धान के द्वारा किया गया था, उस समय के कुलपति के द्वारा, इस बात को आप जान रहे हैं। फिर आगे कि खोरठा प्राण प्रतिष्ठा कर माने हियाँ की है, इस पुस्तक में जो आया हुआ है, इस पाठ में जो आया हुआ है खोरठा का प्राण प्रतिष्ठा, इसका मतलब यानी इसका मायने क्या है इस पाठ में? तो खोरठा पढ़ाई शुरू भेल रहे, यानी खोरठा का पढ़ाई शुरू हुआ, इस बात को इसमें इंगित कर रहा है इस लेसन में। दोस्तों, आपको हम बताते चलें कि Study4Goals अपने टेलीग्राम चैनल पर रोज़ 9 बजे झारखंड जीके, खोरठा आदि विषयों का टेस्ट कराता है, क्विज कराता है, वहाँ आप भाग ले सकते हैं। और 50 फुल लेंथ टेस्ट जो है मात्र 199 रुपये में खोरठा का आपको उपलब्ध करा दिया गया है। आप इसके ऐप पर जाके लगा सकते हैं इसको। Study4Goals देखते रहें और खोरठा की अपनी तैयारी को और आगे बढ़ाते रहें। तब तक के लिए आप सबों को धन्यवाद।